नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel Mayank study point पर और मैं हूं आपका होस्ट मयंक साव और आज का हमारा वीडियो business ethics के Social Responsibilities का है। business ethics चैप्टर में दो तरह के कॉन्सेप्ट है, business ethics और बिजनेस के Social Responsibilities. तो business ethics के ऊपर मैंने एक सेपरेट वीडियो बना के रखा है, अगर आप लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा तो वीडियो का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप लोग उस वीडियो को जरूर देखिएगा। और बात करें यहाँ पे Social Responsibilities की, तो Social Responsibilities बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट होता है business ethics का और बिजनेस में। तो आज इसी के बारे में जानेंगे, इसका Arguments जानेंगे, इसका अगेंस्ट वाला Arguments जानेंगे, इसके डेफिनेशंस जानेंगे, इसके कुछ इंपॉर्टेंस जानेंगे। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप सभी ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल कर दिए सब्सक्राइब और प्रेस कर दिए बेल आइकन को भी, ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिले और आप उसे मिस ना कर सके। तो बढ़ते हैं आज के हमारे टॉपिक की तरफ। तो चलिए आज कुछ नया सीख लेते हैं। तो दोस्तों अब हम लोग यहाँ पे बात करें Social Responsibility की, तो Social Responsibility का मतलब क्या होता है? सोशल, यहाँ पे Social Responsibility दो चीज़ों से मिलकर बना है। पहला आता है सोशल। सोशल यानी कि इन्वायरमेंट, यानी कि परिवेश, यानी कि सोसाइटी। आप किस इन्वायरमेंट में रहते हो, आपका सोसाइटी क्या है, ये मैटर करता है। फिर आता है रिस्पॉन्सिबिलिटी। रिस्पॉन्सिबिलिटी का मतलब होता है कि आप उस इन्वायरमेंट के प्रति कितने जिम्मेदार हो या आपका कर्तव्य क्या है। जैसे कि एग्जाम्पल की दिवाली आने वाला, दिवाली में आप लोगों ने अपने कॉलोनी में सोचा कि आप लोग क्रैकर्स नहीं फोड़ोगे, पटाखे नहीं फोड़ोगे, तो जब कैलकुलेशन होगा प्रदूषण का, पॉल्यूशन का, तो आपका कॉलोनी का जो रेशियो होगा वो दूसरी कॉलोनी से बहुत कम होगा, क्योंकि आप लोगों ने दिवाली में पटाखे नहीं फोड़े थे। तो यही होता है Social Responsibility कि आप अपने इन्वायरमेंट के प्रति कितने जिम्मेदार हो, कितने कर्तव्यपूर्ण हो। और यहाँ पे अगर आप Social Responsibility को मिलाकर बिजनेस में ले आते हो तो ये Social Responsibility of business कहलाता है। बिजनेस में Social Responsibility का बहुत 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 ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और ये अगर आप दुनिया में किसी भी कोने में बिजनेस कर रहे हो तो आपको वहाँ पे अपना Social Responsibility रखना हो, चाहे आप बिजनेस अपने लिए कर रहे हो, लेकिन वहाँ पे जो प्रॉफिट है लोगों को ही हो रहा है, उनका उन आपके आपके एक काम से, अपनी आपके एक बिजनेस से लोगों को भी बहुत प्रॉफिट हो रहा है। जैसे कि एक और एग्जांपल हम लोग दे देते कि आप किसी गांव में जा रहे हो और वहाँ पे राशन का कोई दुकान नहीं है, मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ, राशन का कोई दुकान नहीं, वहाँ के लोग बहुत बहुत दूर तक जाते हैं राशन लेने के लिए। तो अगर आप वहाँ पे अपना राशन का दुकान खोल देते हो तो लोग आपके पास आना शुरू कर देंगे। तो क्या हो जाएगा वहाँ पे कि आपका तो प्रॉफिट हो रहा है, आपका प्रॉफिट मैक्सिमाइज हो रहा है, लेकिन उनसे भी ज़्यादा आप लोगों के बारे में सोच रहे हो, वहाँ पे लोगों का भला और हो रहा है कि उनको दो दो किलोमीटर, चार चार किलोमीटर जाना नहीं पड़ा, उनको सौ मीटर के अंदर आपको उनको एक दुकान मिल जा रहा है जहाँ पे आप सभी कुछ अवेलेबल कर दे रहे हो।
तो ये होता है Social Responsibility. बिजनेस के अंदर आप करते अपने लिए हो, लेकिन लोगों के लिए भी यहाँ पे भला हो जाता है। तो यही होता है। तो यहाँ पे हम लोगों ने तीन डेफिनेशंस लिखे अलग-अलग तरह के, तो ये पॉइंट्स नहीं है, डेफिनेशंस है, आप लोग इन तीनों में से किसी एक को भी लिख सकते हो। तो सबसे पहला है the term Social Responsibility is defined in various ways. तो Social Responsibility यहाँ पे अलग-अलग तरीके से बत-, समझाया गया है, बहुत उनका वेरियस वेज से समझाया गया है लोगों का। Some people define it as the responsibility of business to perform its basic economic function of producing and supplying products and services in the most efficient manner to maximize profits. तो कुछ लोगों का मानना है, कुछ लोगों का मानना है कि बिजनेस रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो बिजनेस का एक अधिकार है जो परफॉर्म करता है बेसिक इकोनॉमिक फंक्शन प्रोड्यूसिंग के लिए, जो आप प्रोडक्ट बना रहे हो उसका इकोनॉमिक फंक्शन के लिए, फिर आप उस प्रोडक्ट को जहाँ भेज, भेज रहे हो, किस तरीके से भेज रहे हो या फिर आप क्या सर्विस दे रहे हो, ये मैटर करता है। और ये मोस्ट एफिशिएंट मैनर भी होता है कि आप अपना प्रॉफिट किस तरीके से अपना मैक्सिमाइज कर रहे हो। तो ये, ये एक कारण हो गया, ये एक डेफिनेशन हो गया। अब आता है कि other define it as the obligation of consider, obligation to consider the interest of society while performing its economic function. फिर लो-, दूसरे का मानना है कि ये एक ऑब्लिगेशन, ऑब्लिगेशन का मतलब भी होता है रिस्पॉन्सिबिलिटी या फिर कर्तव्य आप लोग बोल सकते हो। तो ये, ये भी एक ऑब्लिगेशन है जो सोसाइटी के इंटरेस्ट को कंसिडर करता है और वहाँ पे अपना इकोनॉमिक फंक्शन को परफॉर्म करता है। फिर आता है other views it as the philanthropic and charitable activities to promote education, health, employment, rural development and other social causes. फिर कुछ कुछ बिजनेस जो होता है वो एजुकेशन को प्रमोट करते हैं, हेल्थ को प्रमोट करते हैं, एम्प्लॉयमेंट को प्रमोट करते हैं, rural development and other social causes को प्रमोट करते हैं। तो यहाँ पे health, promote health, promote education को हम लोग एक प्रोडक्ट से जान सकते हैं कि हम लोगों ने अभी तक टीवी में कई बार एडवर्टाइज भी देखा है कि एक ऐसा प्रोडक्ट है उस कंपनी का जितना भी आप प्रोडक्ट लोगे तो उसका कुछ परसेंट जो है लोगों, लोगों के प्रति जाता है, लोगों के एजुकेशन के प्रति जाता है, हेल्थ के प्रति जाता है। तो ये होता है। हो सकता है कि आपको याद आ गया, अगर नहीं याद आया तो वो डाबर है। डाबर जो होता है वो अपने प्रोडक्ट्स को जो है बेचने का या फिर अपने प्रोडक्ट का कुछ परसेंट जो भी आप उनसे खरीद रहे हो तो उनका कुछ परसेंट जो है लोगों को देता है। तो ये होता है। फिर इससे आपका नया अगर बिजनेस खुल रहा है कहीं पे तो एम्प्लॉयमेंट भी बढ़ सकता है, आपका वहाँ पे डेवलपमेंट, रूरल डेवलपमेंट हो सकता है, फिर सोशल कॉजेस नए नए कारण देखने को मिलते हैं। तो ये तो था डेफिनेशन Social Responsibility का। अब हम लोग यहाँ पे बात करें some of the problem of Social Responsibility that a manager faces in the meetings. अब मैनेजर कुछ Social Responsibility के प्रॉब्लम्स को अपने बिजनेस मीटिंग में फेस करते हैं और वो किस तरीके से फेस करते हैं और क्या-क्या फेस करते हैं वो हम लोग बात करेंगे। तो the main problem which manager face in the area of social responsibility is the targets and guidelines that they should follow in meeting social obligations. Keith Davis, Keith Davis has laid down the following guidelines. Keith Davis author ने यहाँ पे कुछ गाइडलाइंस को लेट डाउन किया है जिसमें उन्होंने बताया है कि मैनेजर जो है अपने एरिया के Social Responsibility को किस तरीके से, प्रॉब्लम को किस तरह से फेस करते हैं और उनका क्या टारगेट और उनका क्या गाइडलाइन होता है उस मीटिंग के ऑब्लिगेशन, सोशल ऑब्लिगेशन को लेकर। तो सबसे पहला है यहाँ पे social responsibility arises from social power. Social responsibility जो है वो बढ़ता है सोशल पावर से। अगर आपका डिसीजन मेकिंग सही नहीं होता है तो हो सकता है कि आपका डिसीजन मेकिंग का पावर जो है आप लूज़ कर दे, आप उसे खो दो और आपके जगह कोई और आ जाए। तो यहाँ पे वही बोला गया, decision of executive have social consequence, they will lose the power of decision making. तो जो डिसीजन एग्जीक्यूटिव्स होते हैं, डिसीजन ऑफ एग्जीक्यूटिव जो होते हैं, जो डिसीजन लेते हैं, उनका सोशल कॉन्सिक्वेंस अगर थोड़ा बहुत खर-, गलत हो जाता है या फिर उनके पास जो कॉन्सिक्वेंस है वो ख़राब हो जाता है तो वो अपना डिसीजन मेकिंग का पावर जो है खो देते हैं। फिर आता है open disclosure of operation and open receipt of inputs from society are essential. तो डिस्क्लोजर ऑफ ऑपरेशन, यहाँ पे डिस्क्लोजर का मतलब होता है कि आप अपना बिजनेस के बारे में कितना लोगों को बता सकते हो, कितने ओपनली आप अपने बिजनेस को चला सकते हो और उससे आपको क्या इनपुट देखने को मिल रहा है, उनको क्या इनपुट दिखा रहे हैं आप, ये ज़रूरी होता है और ये बहुत इंपॉर्टेंट भी होता है सोसाइटी के लिए। Social responsibility requires the manager should let the public know what they are doing. तो जैसे कि मैंने बताया कि Social Responsibility का एक और महत्वपूर्ण कारण ये होता है कि आप अपने बिजनेस में क्या कर रहे हो, आपको सोसाइटी को बताना, आप किस चीज़ का बिजनेस कर रहे हो, आपको ये सोसाइटी को बताना है। और the must also be sensitive to what is going on in society. और ये भी इंपॉर्टेंट होता है कि उस सोसाइटी के अंदर क्या चल रहा है, उस बिजनेस को आप जो चला रहे हो उसके अंदर क्या चल रहा है सोसाइटी को लेकर। फिर आता है social cost as well as technical feasibility and economic profitability should be taken into account in deciding what to produce within any given activity, product or services. A cost benefit analysis should be undertaken in which social cost should be included. तो यहाँ पे सोशल कॉस्ट जो है वो as well as technical feasibility को भी बढ़ावा देता है, इकोनॉमिक प्रॉफिटेबिलिटी को भी बढ़ावा देता है।
टेक्निकल फिजिबिलिटी का मतलब होता है कि वो नया नया क्या आने वाला है, टेक्नोलॉजी नया क्या आने वाला है, कंप्यूटर आने वाला है, एडवांस कंप्यूटर आने वाला है, एडवांस कोई टेक्नोलॉजी आने वाला है, नया इकोनॉमिक प्रॉफिटेबिलिटी बनने वाला है, ये डिसाइड करता है। और इसमें नए नए एक्टिविटीज़ भी हम लोग को देखने को मिलते हैं और प्रोडक्ट सर्विसेज भी देखने को मिलते हैं, जिसका cost benefit analyse should be undertaken in which social cost should be included, जिसके अंदर सोशल कॉस्ट भी जो है इंक्लूड होता है जिनके बेनिफिट में। फिर आता है social cost should be included in the ultimate price of the product और services. In general the consumer should pay for his and her consumption including social goals. Social cost में क्या होता है कि ये अल्टीमेट प्राइस भी इंक्लूड करता है अपने अंदर। जैसे कि अगर कोई कंज्यूमर है अपना बेटी और अपने लिए कपड़ा लेने गया या फिर कुछ भी सामान खरीदने गया, तो वो जो कुछ भी यूज़ कर रहे हैं, जो प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हैं या फिर जो सर्विसेज उन्होंने यूज़ किया, तो उनका जो वो पे करते हैं वो Social Responsibility की तरफ जाता है और उनका भी एक सोशल गोल होता है। उसके बाद आता है manager and non manager have responsibility for social involvement in their areas of competence. Competence. When there is improvement in society of all members of the society benefit, therefore they should all contribute their talents to help solve social problems. Manager and non-manager have responsibilities for social involvement. तो मैनेजर और नॉन मैनेजर जो होते हैं वो लोग Social Responsibility में कई बार इन, उनका एक कर्तव्य भी होता है और वो इन involvement भी हो जाते हैं, इन्वॉल्व भी हो जाते हैं उस एरिया का कंपटीशन में या उस एरिया के कंपटीशन में कि उसके अंदर क्या, उस सोसाइटी के अंदर क्या इम्प्रूवमेंट हो रहा है, नंबर ऑफ बेनिफिट कितना बढ़ गया है, सोसाइटी का मेंबर कितने बढ़ गए हैं। Therefore they should all contribute that their talent to help solve social problem. फिर वो अपना जो टैलेंट है, जो उनके अंदर जो टैलेंट होते हैं, तो वो अपने सोशल सोशल प्रॉब्लम को किस तरीके से सॉल्व कर रहे हैं एक दूसरे के साथ, वो भी हेल्प करता है और उसमें वो कंट्रीब्यूट भी करते हैं। तो ये तो था सम प्रॉब्लम जो मैनेजर फेस करते हैं। अब हम लोग बात करते हैं यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ कम्युनिटी। कम्युनिटी का रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होता है, यानी कि कम्युनिटी का मतलब होता है कि वहाँ का लोगों का, वहाँ के इन्वायरमेंट के लोगों का क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है बिजनेस के प्रति। A business has a lot of responsibility to the community around its location and to the society. This responsibility include taking appropriate steps to prevent environmental pollution and to pre- preserve the ecological balance. तो हाँ, टेक अप्रोप्रिएट स्टेप्स, तो सही स्टेप्स लेना है आपको अपने बिजनेस या फिर आप जिसके प्रति बिजनेस चला रहे हो उस बिजनेस मैन के प्रति या फिर उस कंपनी के प्रति आपको सही स्टेप लेना है। आपको अपना पॉल्यूशन, इन्वायरमेंटल पॉल्यूशन भी देख के चलना है कि आप अपना फैक्ट्री से जो भी धुआँ कचरा निकाल रहे हो कितना निकाल रहे हो, उससे कितना देश पॉल्यूट हो रहा है या फिर वो एरिया कितना पॉल्यूट हो रहा है, इकोलॉजिकल बैलेंस आपका कैसा है, ये आपको देखना पड़ता है। फिर आता है रिहेबिलिटेटिंग The pollution displaced by the operation of the business if any. फिर यहाँ पे आता है कि जो पॉल्यूशन जो आप लोग निकाल रहे हो उसको आप डिस्प्लेस किस तरीके से कर रहे हो, आप उसे डायरेक्ट नदी में भेज रहे हो या फिर कुछ ड्रेन बना के रखे हो या फिर उसे खुले वातावरण में छोड़ दे रहे हो, हवा में छोड़ दे रहे हो या फिर नीचे जैसे तैसे रखा हुआ है। तो ये भी ज़रूरी होता है रिस्पॉन्सिबिलिटी कि आप अपना जो जो बहुत ख़राब पॉल्यूशन वाला पदार्थ होता है, जो सबसे जो लोगों को हानिकारक हानिकारक पदार्थों से खराबी देता है, बीमारी देता है, उसको आप किस तरह से डिस्प्लेस कर रहे हो। फिर आता है assisting in the overall development of the locality. फिर आपका लोकेलिटी का डेवलपमेंट किस तरीके से हो रहा है। फिर आता है taking steps to conserve scarce resource and developing alternatives where possible. फिर आप कैसा कौन सा कदम उठाते हो जो अपना स्केयर रिसोर्सेज डेवलपिंग अल्टरनेटिव्स को सही तरीके से चला सक रहे हो और व्हेनेवर जब तक पॉसिबल है आप उसे कर पा रहे हो। फिर आता है improving the efficiency of the business operation. फिर वहाँ पे बिजनेस एफिशिएंसी, बिजनेस ऑपरेशन को आप कितने एफिशिएंसी तरीके से इम्प्रूव कर पा रहे हो अपने बिजनेस को, अपने प्लांट को, अपने प्रोडक्ट को। फिर आता है contributing to research and development. फिर रिसर्च एंड डेवलपमेंट में आप कितना कंट्रीब्यूट हो पा रहे हो अपने बिजनेस को चलाने के लिए। फिर आता है डेवलपमेंट ऑफ बैकवर्ड एरियाज़। फिर बैकवर्ड एरिया का आप डेवलपमेंट कितना कर पा रहे हो, जैसे कि यहाँ पे कितना बार होता है कि कहीं पे जब फैक्ट्री बनता है, कहीं बड़ा फैक्ट्री बनता है किसी स्टेट में या फिर किसी जगह में, किसी एरिया में, तो वहाँ के आसपास के एरिया का, जैसे कि आप देख चुके होंगे, उस आसपास का एरिया का जितना भी प्लॉट होता है, जो भी ज़मीन होता है, सब महंगा में बिकने लगता है और जब जितना फैक्ट्री के क्लोज आते रहते हैं वो सस्ता होता रहता है। तो यहाँ पे वही होता है कि जब कहीं पे फैक्ट्री बनता है तो वहाँ का जो डेवलपमेंट है तुरंत तुरंत बढ़ने लगता है। तो यही चीज़ होता है। फिर आता है यहाँ पे प्रमोशन ऑफ एन एनक्लीराइजेशन सॉरी एंक्लियराइजेशन एंड स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़। तो यहाँ पे प्रमोशन होता है उन्हीं का अनुसकीकरण का, जो स्मॉल स्केल ऑफ इंडस्ट्रीज़ होते हैं, छोटे छोटे इंडस्ट्रीज हो इंडस्ट्रीज़ होते हैं, जो पेन का इंडस्ट्री होता है, चाउमीन का इंडस्ट्री होता है, साबुन का इंडस्ट्री होता है, ये सब छोटे छोटे इंडस्ट्रीज़ होते हैं। तो ये सभी को प्रमोस प्रमोट करता है। फिर आता है making possible contribution of furthering social causes like the promotion of education and population control. फिर ये पॉसिबल करते हैं। फिर ये लोग का एक और रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है कि जो भी एजुकेशन प्रमोशन मिल रहा है, जो पॉपुलेशन कंट्रोल है, उसे आप किस तरीके से कंट्रीब्यूशन उन्हें कर रहे हो, उनको सोशल कॉज में क्या क्या मिल रहा है, उनको सभी कुछ अवेलेबल हो रहा है या नहीं हो रहा है, ये सब भी आपका रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है।
फिर अब हम लोग बात करें arguments for social involvement business. तो यहाँ पे आर्ग्यूमेंट का बात करें, business which survives using the resources of the society has a responsibility to the society. तो बिजनेस जो है वो कब तक चल रहा है, वो कब तक सर्वाइव हो पाएगा, सर्वाइव कब तक हो रहा है उस सोसाइटी में, वहाँ का रिसोर्स क्या है, ये उनका एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनता है, ये भी एक आर्ग्यूमेंट पे आता है। फिर आता है business which is an integral part of the social system has to care for the varied varied needs of the society. फिर बिजनेस जो है वो एक इंटीग्रल पार्ट भी होता है सोशल सिस्टम का, जो केयर करता है अपने सोसाइटी का और उसके प्रति वेरिड भी रहता है, उनके नीड्स क्या है वो भी देखने की कोशिश करता है। फिर business which is resourceful has a special responsibility to the society. फिर ये रिसोर्सफुल भी होता है और स्पेशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ भी रहता है सोसाइटी के। उसके बाद social involvement of business would foster harmonious and healthy relationship between the society and business to the mutual benefit with of both benefit of both. तो यहाँ पे सोशल इन्वायरमेंट जो है वो बिजनेस का एक फोस्टर है, हारमोनियस फोस्टर है, जो हेल्थी रिलेशनशिप बनाने का कोशिश करता है सोसाइटी और कंपनी बिजनेस के बीच में, और जिनका म्यूचुअल बेनिफिट होता है, जिनका दोनों में बेनिफिट मिलता है, बिजनेस को भी बेनिफिट मिलता है और उन वहाँ के सोसाइटी के लोगों को भी मिलता है। Social responsibility likes recycling the waste may have favourable financial effects. तो यहाँ पे Social Responsibility क्या बोलता है कि आपका जो भी स्क्रैप निकल रहा है उसको आप लोग रिसाइकिल कीजिए, वेस्ट मत कीजिए, जिससे आपका फाइनेंशियल इफेक्ट में फेवरेबल होगा। फिर आता है social involvement में discourage additional government regulation and intervention. तो सोशल इन्वायरमेंट जो है वो डिस्करेज करता है एडिशनल गवर्नमेंट रेगुलेशन को, इंटरवेंशन को, सोशल इन्वायरमेंट जो है वो डिस्करेज करता है। फिर social environment में create a better public image of the company which may help it in attracting customers, efficiency, efficient personnel and investors. फिर सोशल इन्वायरमेंट जो है वो क्रिएट करता है बेटर पब्लिक इमेज का, कंपनी का बेटर इमेज बनाने का। फिर वो कंपनी को कितना अट्रैक्ट कर पा रहे, कितना हेल्प कर पा रहे कस्टमर्स को, और फिर उनको नया नया पर्सनल इन्वेस्टर उनके कंपनी में मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, एफिशिएंट तरीके से मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, ये होता है। फिर हम लोग बात करें आज की इस वीडियो का आखिरी टॉपिक का, और आज हम लोग यहाँ पे सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ और business ethics का चैप्टर जो है ख़त्म कर देंगे। नेक्स्ट चैप्टर में हम लोग नया टॉपिक लेकर आएंगे। तो और arguments against social involvement of business, वो हम लोगों ने सिर्फ Arguments पढ़ा था, अब उसके अगेंस्ट क्या है, तो बिजनेस के अगेंस्ट क्या होता है देखते हैं। Business should confine to its own business. तो यहाँ पे बिजनेस का पहला आर्गुमेंट होता है जो कि वो सिर्फ अपना बिजनेस के बारे में देखे, दूसरे के बिजनेस, दूसरे क्या कर रहे हैं उनके बारे में नहीं देखे। There are government and social organisation to carry out social activities. फिर यहाँ पे गवर्नमेंट और सोशल ऑर्गेनाइजेशन का एक यही मुद्दा होता है कि वो अपने सोशल एक्टिविटीज़ से कैरी आउट रहे। उसके बाद फिर involvement in social activities could adversely affect the economic health of business enterprise. It may be noted that the expenditures on so social welfare has been imposing serve burden on TISCO. फिर involvement in social activities, social activities में जो involvement होता है उनका, वो बहुत ही एडवर्सली इफेक्टिव होता है इकोनॉमिक हेल्थ के लिए, बिजनेस एंटरप्राइज के लिए। और ये नोटेड भी रहता है कि एक्सपेंडिचर इन लोग का ज़्यादा होता है, सोशल वेलफेयर ज़्यादा होता है, उसको इम्पोजिंग करता है टीसीएस द्वारा उनके बर्डन को। फिर if the cost of the social environment of the business is ultimately passed on to the consumers, there is no point in escalating, escalating the social environment of business. Sometimes there could even be a net loss to the society because of the high cost of corporate sector undertaking such activities. फिर ये होता है कि the cost of the social environment, social environment का जो कॉस्ट होता है वो बिजनेस के अल्टीमेटली पास्ट को, उनके कंज्यूमर्स को, उन फिर उनके पॉइंट्स को एक्सकलेट करता है, उनके सोशल इन्वायरमेंट को, बिजनेस को सब एक्सकलेट करता है और बहुत ही अल्टीमेटली पास्ट भी होता है। फिर sometimes there could be, could even be a net loss. फिर उनको कई बार नेट लॉस भी देखने को मिलता है अपने बिजनेस में, लॉसेस भी बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं। जब हम लोग शेयर मार्केट जैसे कि देखते हैं तो शेयर मार्केट में जब किसी बिजनेस का लॉस होता है तो शेयर मार्केट का जो उनका जो शेयर्स होता है उनका प्राइस भी बिल्कुल से घट जाता है और एक टाइम पे ऐसा था कि वो बिजनेस बंद हो जाता है। तो यही होता है। फिर हाई कॉस्ट भी होता है business of the high cost of the corporate sector का बिजनेस जो होता है वो हाई कॉस्ट का होता है, वहाँ का सोसाइटी हाई कॉस्ट का होता है, वहाँ का एक्टिविटीज़ अंडरटेकिंग एक्टिविटीज़ भी अलग होते हैं। फिर आता है many companies involve themselves in social activities because of the tax exemption of the income spent one on special social purpose. अब यहाँ पे आता है मैनी कंपनीज जो है वो बहुत सारे ऐसे कंपनी जो है सोशल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होते हैं खुद से जानबूझकर, और ताकि उनका जो टैक्स एग्जम्पशन है वो इनकम स्पेंड कर सके और वो उतना ज़्यादा टैक्स पे नहीं कर सके, अपने बिजनेस को लेके प्रॉफिट अपना ज़्यादा रखना चाहते हैं और अपना टैक्स कम देना चाहते हैं। तो ये भी होता है social process, special social process purpose होता है। फिर if the social environment of a business enterprise causes an increase in the price of its product, it could affect its competitiveness competitiveness both in the domestic and international markets. फिर आता है कि Social involvement जो होता है बिजनेस का, वो एंटरप्राइज का, वो किस तरह से इंक्रीज़ होता है, उनका प्राइस ऑफ द प्रोडक्ट क्या होता है, उनका सर्विसेज क्या होता है, वो कितना कॉम्पिटिट रहते हैं एक दूसरे के साथ, उनका इफेक्टिव ऑफ कंपटीशन क्या होता है, वो डोमेस्टिक और इंटरनेशनल मार्केट में क्या अंतर रखते हैं और क्या कंपटीशन रखते हैं। फिर आता है वीडियो का last point but not the least, social involvement of business could lead to an increase in the dominance dominance of influence और of business over the society. Social environment जो होता है वो बिजनेस को लीड करता है, वो इंक्रीज करता है डोमिनेंस को, इन्फ्लुएंस करता है बिजनेस इन्वेस्टर्स को और सोसाइटी को अपने बिजनेस के तरफ से। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को मेरा वीडियो पसंद आया होगा। तो जाते हैं तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन को भी, ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिले और आप मिस ना कर सकें। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो पे, तब तक के लिए जुड़े रहें mayank's study point के साथ। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।